नमस्कार। Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम लोग रचनाओं से रिलेटेड जो भी हमने यहाँ पे कॉन्सेप्ट पढ़े हैं उन्हें एक बार फिर से पुनः दोहरा लेते हैं। और रचनाओं के लिए हमें जिन तीन यहाँ पे औजारों की ज़रूरत पड़ेगी वो है, पहला हमें पड़ेगी ज़रूरत एक प्रकार की, दूसरी हमें ज़रूरत पड़ेगी एक काफ़ी अच्छे से छिली हुई नुकीली पेंसिल की, और तीसरी हम एक पटरी का उपयोग करेंगे। जो पटरी का मापन है उसे हम किसी रचना के लिए जो भी लंबाई है उसे जांचने के लिए ही प्रयोग करेंगे, बनाने के लिए प्रयोग नहीं करेंगे। तो चलिए आइए पहली रचना के ऊपर ध्यान दें। पहली रचना है कि हमें रेखाखंड का विभाजन करना है और एक दिए गए रेखाखंड को m और n के अनुपात में विभाजित करना है। और यहाँ m का मान तीन और n का मान दो दिया गया है। तो हमें क्या मालूम है कि हमारे पास एक कोई रेखाखंड है, तो वो रेखाखंड हम ए बी मान लेते हैं और इस ए बी को हमें किस अनुपात में बांटना है, तीन और दो के अनुपात में बांटना है। तो सबसे पहला चरण हम ये करेंगे कि इसकी ए बिंदु से न्यून कोण बनाती हुई एक हम यहाँ पर जो है किरण बना देंगे। वो किरण ऊपर भी बना सकते हैं आप, नीचे भी बना सकते हैं, और न्यून कोण है तो वो समकोण से कम होनी चाहिए, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक कहीं भी बना लीजिए। तो मैंने इसलिए यहाँ पे एक न्यून कोण बनाती हुई किरण बना ली और इसका नाम हमने ए एक्स रख दिया। इसके बाद हम ये देखेंगे कि हमारे पास जो यहाँ पे अनुपात दिए गए हैं उसमें अनुपात के जो पद हैं उनका योगफल क्या है। तो अनुपात के जो पद हैं उनका योगफल आप देख सकते हैं कि पांच है, इसलिए हम इस किरण को पांच हिस्सों में बांटेंगे, मतलब इस किरण पे हम पांच बराबर हिस्से बनाएंगे। वो कैसे, हम पहले ए पे अपने प्रकार की धातु नोक को रख करके एक चाप लेंगे और इस चाप की त्रिज्या को ना बदलते हुए एक और चाप लेंगे, फिर इस चाप की त्रिज्या को ना बदलते हुए एक और चाप लेंगे और इस प्रकार से कुल पांच चाप हम बना लेंगे और जिनका नाम क्रमशः हो जाएगा A one, A two A three A four और ए फाइव इसके बाद हम जो हमारे पास आखिरी यहाँ पे चाप आई है, इसको हम अपनी रेखाखंड की आखिरी जो बिंदु है, यानी कि जो दूसरी अंत बिंदु है, उससे जोड़ लेंगे। ऐसा करने के बाद हम A3 बिंदु पे जाएँगे। A3 बिंदु हमें कहाँ से मिली? क्योंकि जो हमें अनुपात दिया गया था, उसका पहला पद तीन था। तो तीन और दो के भाग में बांटना है, इसलिए हम तीसरी चाप पे चले गए। और यहाँ पे अब हमें ए फाइव बी के एक समांतर जो रेखा है वो खींचनी है। और समांतर रेखा खींचने के लिए हमारे पास जो एक गुणधर्म होता है समांतर रेखाओं के बीच में संगत कोणों का, वो ये कि संगत कोण बराबर होते हैं। तो क्यों ना हम ऐसा करें कि यहाँ पे एक ऐसी रेखा ए थ्री से बना लें जिसका संगत कोण जो है वो ए ए फाइव और बी के बराबर हो जाए। तो ऐसा करने के लिए आइए देखते हैं हमें क्या करना पड़ेगा। हमें यहाँ पे ए फाइव थ्री बिंदु पे ए ए फाइव बी के बराबर संगत कोण बनाना है। तो उसके लिए हम अपने प्रकार को लेंगे और उसकी धातु नोक को ए फाइव पे रख करके एक त्रिज्या लेते हुए एक इस तरह से चाप बनाएँगे। फिर हम ए थ्री बिंदु पे आकर के उसी त्रिज्या की एक चाप बना देंगे। फिर हम वापस इस बिंदु पे जाएँगे जहाँ पे ए एक्स किरण को ये जो हमारे पास चाप है ये काट रही है और इस बिंदु पे हम अपने प्रकार की धातु नोक को रख करके इस तरह से त्रिज्या को जो है वो सेट करेंगे कि जो दूसरी चाप है वो ए फाइव बी पर इस पहली वाली चाप को काटे। और फिर हम अपनी प्रकार की त्रिज्या को गड़बड़ ना करते हुए यहाँ पे आकर के इसको इस तरह से फिर से प्रतिच्छेद करेंगे। जहाँ से ए थ्री और ये प्रतिच्छेद होते हुए जा रही है, यहीं पे हम एक रेखा बना देंगे और वो रेखा जिस भी बिंदु पे हमारे दिए गए रेखाखंड को काटेगी, उस बिंदु पे आप देख सकते हैं कि जो लंबाई इनकी विभाजित हो रही है वो असल में तीन और दो के अनुपात में होगी। तो ये सारे चरण हैं। तो एक बार आइए ये चरण दोहरा लेते हैं कि दी गई रेखाखंड के न्यून कोण बनाती हुई एक किरण बनाएँ। उसके बाद में जो हमारे पास m और n के अनुपात हैं, उनका योगफल करके जितने भी भाग आ रहे हैं, उतने भाग हम इस जो किरण है उस पर बनाएँ। फिर A5 जो कि आखिरी चाप है, उसको हम अपने रेखाखंड के दूसरे अंत बिंदु से जोड़ दें। फिर हम एक समांतर रेखा बनाएँ A3C जो कि A5B के समांतर है। और जो हमें ये C बिंदु मिली, वो अपेक्षित बिंदु है जो कि AC और CB का अनुपात तीन और दो में कर रही है। अब एक बार ये देखते हैं कि ये जो भी हमने कार्य किया, ये सत्य कैसे है। अगर आप एक बार आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय को ध्यान करें तो हमारे पास एक ये प्रमेय होती थी कि अगर आपके पास एक त्रिभुज है और यहाँ पे हम त्रिभुज ए ए फाइव और बी की बात कर रहे हैं, और वहाँ पे आपके पास एक कोई ऐसी रेखा है जो कि एक भुजा से समांतर है तो वो रेखा जिस भी अनुपात में दोनों ही रेखाओं को, भुजाओं को विभाजित कर रही होगी, वो बराबर होंगे। तो ए ए थ्री और ए थ्री ए फाइव का जो भी अनुपात होगा, वो ही ए सी और ए फाइव का होगा। क्योंकि ए थ्री और ए ए थ्री ए फाइव का अनुपात हमने खुद तीन और यहाँ पे दो का बनाया है। सॉरी, ये गलत लिख गया। तीन और दो का बनाया है। इसका आशय हुआ कि ए सी और सी बी का भी अनुपात तीन और दो का ही होगा। तो इस प्रकार से हमें जो यहाँ पे अनुपात चाहिए था वो मिल गया और इसकी हमने देख ली कि सत्यता आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय पर ही आधारित है। चलिए आइए एक और रचना देख लेते हैं। और इस रचना में हमें एक वृत्त पर बाहर के बिंदु से स्पर्श रेखाओं की रचना करनी है। तो इसको हम किस तरह से करेंगे, आइए इस बात को यहाँ पे ध्यान देते हैं। तो पहले समझते हैं कि रचना है क्या। यहाँ पे हमें एक जो है वो वृत्त दिया होगा और एक बाहरी बिंदु दी होगी। हमें इस बाहरी बिंदु से इस जो वृत्त है इस पे स्पर्श रेखाएँ बनानी है। अब हमको इस वृत्त का जो केंद्र है वो पता है, ये बाहर वाली बिंदु पता है, मगर ये नहीं पता कि ये स्पर्श रेखा हमारी किस बिंदु पे बनेगी। मतलब ये तो एक ही बिंदु होगी ना, इस बिंदु को ढूंढना हमारे लिए जो है वो थोड़ा सा कठिन कार्य है। और इस कार्य को आसान करने के लिए हम क्या करते हैं, त्रिज्या और जो हमारे पास स्पर्श रेखाएँ हैं उनके बीच के जो गुणधर्म है उनका प्रयोग करते हैं। और वो गुणधर्म ये है कि ये जो कोण है वो समकोण होना चाहिए। तो हमें कुछ इस प्रकार से रचना करनी है कि जब हम ये रचना करें तो ये कोण अपने आप समकोण बन के आ जाए। तो उसके लिए हम एक गुणधर्म का फिर से प्रयोग करते हैं कि अगर आप अर्धवृत्त में कोई एक समकोण की बात करें, मतलब कोई एक कोण की बात करें तो वो समकोण ही होगा। तो यानी ओपी को हम व्यास मान के अगर एक वृत्त बनाएँ तो वो जिन भी दो बिंदुओं पर यहाँ पे इस वृत्त को प्रतिच्छेद करेगा, उस बिंदु त्रिज्या और इस बाहर के बिंदु के बीच में जो कोण होगा वो समकोण होगा। और फिर हम ये जो त्रिज्याएँ हैं, ये जो स्पर्श रेखाएँ हैं, उन्हें आराम से बना सकते हैं। तो अब हमारा जो प्रश्न है उसके चरण कुछ इस प्रकार हो गए कि हमारे पास एक वृत्त है जिसका केंद्र है, एक बाहर की बिंदु है। तो हम सबसे पहले इस केंद्र और इस बाहर के बिंदु को व्यास मान के एक वृत्त बनाना चाह रहे हैं। और अगर आप वृत्त बनाना चाह रहे हैं तो आपको केंद्र चाहिए। तो केंद्र जो है वो ओपी का मध्य बिंदु होगा। और मध्य बिंदु आप कैसे पाएँगे रचनाओं से? आप अगर इसका सम द्विभाजक बना लें, और अगर आप सम द्विभाजक बनाना चाह रहे हैं तो एक अच्छा तरीका है कि हम लंब सम द्विभाजक बना लें, क्योंकि वो सबसे आसान बैठता है। तो अगर हम ओपी का लंब सम द्विभाजक बनाएँगे तो वो किसी एक बिंदु पर इसे प्रतिच्छेद करेगा, और वो जिस बिंदु पर यहाँ पे इस ओपी को प्रतिच्छेद करेगा उसको केंद्र मान करके हम अगर जो वृत्त बनाएँगे तो वो हमारे लिए यहाँ पर सार्थक बैठेगा।
जो कि यहाँ पे हमारे गुणधर्मों को भी सही यथार्थ करेगा और अगर हम यहाँ पे जो उनके प्रतिच्छेद बिंदु आएँगे उस वृत्त और इस वृत्त के उन पर स्पर्श रेखा बनाएँगे तो जो हमें स्पर्श रेखा यहाँ पे अपेक्षित है वो मिल जाएँगी। तो आइए एक बार ये जो हमारे पास यहाँ पे एक रफ आकृति है इसको किनारे बना लेते हैं और एक फेयर आकृति अब हम बनाने का यहाँ पे प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले जो हमें दिया गया है वो ये कि हमारे पास एक वृत्त है जो कि तीन सेंटीमीटर का है, कुछ इस प्रकार। और चलिए आइए इसको थोड़ा सा नीचे बना लें। और इसके केंद्र से हमारे पास एक बिंदु है जिसकी दूरी पाँच सेंटीमीटर दूर है और उस बिंदु से हमें इस वृत्त के ऊपर दो स्पर्श रेखाएँ बनानी है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, जैसा कि मैंने बताया कि मुझे एक वृत्त बनाना है जो कि इस पुराने वाले वृत्त को दो जो जगहें उन पर प्रतिच्छेद करे और उस वृत्त का केंद्र जो है ओपी का मध्य बिंदु होना चाहिए, इसलिए ओपी का लंब समद्विभाजक हम बना लेते हैं। उसके लिए हम त्रिज्या ओपी के आधे से ज़्यादा लेकर के एक ऊपर त्रिज्या और एक त्रिज्या नीचे बना लें। फिर हम ओ को केंद्र मान करके यही कार्य करें और इसके बाद हम इन दोनों ही जो प्रतिच्छेद बिंदु हैं इन्हें आपस में जोड़। ज़रूरी नहीं है कि ये जो आपको यहाँ पे लंब समद्विभाजक मिल रहा है, ये इस वृत्त का स्पर्श करे ही, ऐसा कोई भी ज़रूरी नहीं है। ये सिर्फ़ एक यहाँ पे बात है इत्तेफाक की कि ऐसा हो गया। इसके बाद आप क्या करेंगे, जो आपको यहाँ पे बिंदु मिल रहा है ओपी और इस समद्विभाजक के प्रतिच्छेद का, इसको आप केंद्र मानकर और ओसी या सीपी में से किसी को भी आप त्रिज्या मान करके एक वृत्त बना लें तो आपको वो वृत्त कुछ इस प्रकार से मिल जाएगा। और जब आपको ये वृत्त यहाँ पे मिल गया, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो बाहरी बिंदु था, अगर मैं उसका और इन जो प्रतिच्छेद बिंदु हैं, इनके ऊपर रेखाएँ बनाऊँ तो ये मेरे जो वृत्त मुझे दिया गया था, उस पर स्पर्श रेखा ही बन जाएँगी। और यहाँ पे हम जिन गुणधर्मों की बात कर रहे थे, वो भी आपको यथार्थ होते नज़र आएँगे कि ये वाला जो कोण है, वो चाहे आप बात करें इस कोण की, ये दोनों ही जो कोण है वो कैसे हैं? समकोण हैं, जो त्रिज्या और इन स्पर्श रेखाओं के बीच में बन रहे हैं। तो चलिए आइए इस रचना के जो चरण हैं वो दोहरा लेते हैं कि केंद्र और बाहर बिंदु P को हमने जोड़ लिया, फिर OP का लंब समद्विभाजक हमने बनाया, फिर C को केंद्र मानते हुए और OC और CP में से किसी को भी त्रिज्या मानते हुए एक वृत्त बनाया और इस वृत्त को पुराने रेखाओं के पर प्रतिच्छेद बिंदु पर P से स्पर्श रेखाएँ हमने बना दी और इन स्पर्श रेखाओं को मान लेते हैं कि ये A और B पर हैं। तो यहाँ पे हम क्या कहेंगे कि PA और PB जो हैं हमारे पास, यही अपेक्षित स्पर्श रेखाएँ हो जाती हैं।
चलिए आइए कुछ प्रश्न हल कर लें। तो पहला प्रश्न हमें दिया गया है कि एक रेखाखंड का बीसी का आंतरिक विभाजन तीन और पाँच के अनुपात में होना है। मतलब एक रेखाखंड है हमारे पास, जिसका नाम यहाँ पे हमें बी सी दिया गया है और हमें इसका जो विभाजन है वो तीन और पाँच के अनुपात में करना है। इसके लिए एक किरण बी एक्स एक न्यून कोण बनाती हुई हम बनाते हैं। यह किरण बी एक्स पर कितने चाप बनाएँगे? तो ये हमें पता है कि अगर हम इस किरण पे चाप बनाने की बात कर रहे हैं तो वो चाप इतने होने चाहिए जो कि हमारे रेखाखंड के जो अनुपात हैं उनके पदों के योगफल के बराबर हो। क्योंकि जब हम उस उतनी चाप बनाएँगे तभी हम जो हमारे पास दिया गया रेखाखंड है उसका जो अंत बिंदु है उसको इन चापों की जो अंत बिंदु होगी उससे जोड़ पाएँगे। आप देख रहे हैं कि मैंने यहाँ पे किस तरह से जो मेरे पास योगफल आया था आठ, उसके बराबर ही यहाँ पे चाप बनाई और अब मैं जो आठवीं यहाँ पे चाप है और जो इसकी आखिरी अंत बिंदु है इसको आपस में जोड़ दूँगी और उसके बाद ही हम इसका विभाजन कर सकते हैं। तो इसलिए उत्तर हो गया यहाँ पे आठ। चलिए आइए एक और प्रश्न देख लेते हैं। एक सात दशमलव आठ सेंटीमीटर का रेखाखंड बनाएँ, तो सात दशमलव आठ सेंटीमीटर का रेखाखंड बनाएँ और इसे पाँच और आठ के अनुपात में विभाजित कर दें। तो आप लोग भी अपनी पुस्तिका में मेरे साथ ही ये काम करते जाइए और अगर आप चाहें तो एक बार इस प्रश्न का हल स्वयं कर लीजिए और अगर आप कर चुके हों तो आइए अब हम इसको डिस्कस करते हैं। तो हमने ए बी की यहाँ पे रेखाखंड की लंबाई सात दशमलव आठ सेंटीमीटर ले ली और हमें पाँच और आठ के अनुपात में इसे बांटना है। तो पहला चरण ये हो जाएगा कि हम ए से एक किरण बनाएँगे जो कि न्यून कोण की हो और वो इस तरह से हमने बना ली। इसका और ए बी का जो कोण है वो एक न्यून कोण है। इसके बाद क्योंकि हमें पाँच और आठ का अनुपात दिया गया था प्रश्न में, तो अगर हम m को पाँच और n को आठ मान लेते हैं तो हमारे पास अनुपात के पदों का जो योगफल है वो तेरह आ जाएगा और इसलिए हम इस किरण पे तेरह जो है वो चाप बना लेते हैं। ऐसा करने के बाद आपके पास जो ए तेरह बिंदु है उसका आप अपनी जो रेखाखंड का जो दूसरा बिंदु था उससे इस तरह से उसे जोड़ दीजिए। तो आपने क्या किया, बी को और ए तेरह को जोड़ दिया। फिर आपके पास जो अनुपात दिया गया था इसका जो पहला पद था इसको देखते हुए आप यहाँ पे ए फाइव पे आ जाइए, क्योंकि पहला पद फाइव है तो इसलिए यहाँ पे हम ए फाइव पे आ गए। और इस पे अब आपको जो संगत कोण बन रहा है ए ए थर्टीन और बी और जो भी ए ए फाइव और सी के बीच में बनेगा वो हमें बिल्कुल बराबर लेना है। तो ए फाइव पे हमें एक कोण बनाना है जो कि ए ए थर्टीन और बी के बराबर हो। उसके लिए पहले आप एक चाप बनाइए ए थ्री पे अपने कंपास की धातु नोक को रख करके, और वो ही आप त्रिज्या लेते हुए यहाँ पे ए फाइव पे धातु नोक को रख करके एक और चाप बनाइए। इसके बाद में आप इस बिंदु पे आ जाइए जिस बिंदु पर इस चाप ने ए एक्स किरण को प्रतिच्छेद किया हो, और वहाँ से आप अपने कंपास की, अपने प्रकार की त्रिज्या को इस तरह से जो है निर्धारित करें कि अब आप जो एक त्रिज्या बनाएँ, जो वो एक चाप बनाएँ इस पहली वाली चाप और ए थर्टीन बी के प्रतिच्छेद बिंदु पे, तो वो आपको कुछ इस प्रकार मिल जाएगी। और फिर आपको इस बिंदु पे आकर के उसी त्रिज्या की एक और चाप बनानी है, और इस चाप की जो प्रतिच्छेद बिंदु है उससे आप जब एक इस तरह से रेखा बनाएँगे तो आपको एक समांतर रेखा मिल जाएगी। अब ये समांतर रेखा जो हमारे पास रेखाखंड ए बी है उसको जिस भी बिंदु पे काटेगा वहाँ पे आपको ये जो दिया गया अनुपात है पाँच और आठ भागों का, मतलब अगर तो टोटल तेरह भाग हैं तो पाँच भाग और आठ भागों में ये सात दशमलव आठ सेंटीमीटर की लंबाई जो है बढ़ जाएगी। और अब आप अपनी पटरी का इस्तेमाल करके एसी का जो मान है वो निकाल लीजिए। तो मैंने जब इसे नापा तो मेरे लिए ये कितनी आई, तीन सेंटीमीटर आ रही है। तो ये चीज़ आप भी नाप करके एक बार देख लीजिए कि एसी जो है वो आपके लिए कितना आ रहा है। और उसके बाद सी भी मैंने नापा तो वो चार दशमलव आठ सेंटीमीटर आ रहा था। तो मुझे आशा है मैंने इस वीडियो में आपको जो भी बातें बताई आपको अच्छे से समझ आई होंगी।